भैया, कई बार क्या होता है, हम किसी चीज़ के बारे में नहीं सोचना चाहते, उतना ही ज़्यादा हमारा दिमाग सोचने लगता है। बार बार वही ख्याल दिमाग में आने लगते हैं, आंखों के आगे आने लगते हैं, हम परेशान हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है, क्या करें? दोस्त, क्या होता है, जब आप किसी थॉट से, किसी ख्याल से भागते हो ना, छुपते हो ना, आपका दिमाग समझ जाता है कि ये एक थ्रेट है, डेंजर है। वरना आप किसी चीज़ से क्यों भागोगे, क्यों बचोगे? आप तो सिर्फ इसलिए बच रहे हो कि कोई बॉदरेशन ना हो। किसी ने थोड़ी सी इंसल्ट कर दी, कुछ सुना दिया, चल छोड़ यार, आगे बढ़ता हूँ, इसके बारे में नहीं सोचना, परेशानी होगी। इतना इंपॉर्टेंट वो चीज़ है नहीं, लेकिन आप उससे बच रहे हो, भाग रहे हो, तो आपके दिमाग ने सेंस कर लिया कि ये एक बहुत बड़ा डेंजर हो सकता है, और उसको लगता है कि ये एक डेंजर है, तो वो आपको बार बार उसके बारे में चेताएगा, जताएगा, बार बार उस ख्याल को आगे लेके आएगा, जिससे आप परेशान हो जाओगे। जितना आप किसी चीज़ से बचोगे उतनी उसकी इंटेंसिटी, इंपॉर्टेंस और पावर आपका दिमाग बढ़ा देगा। यही दुविधा है एक इंसानी जीवन की, इंटेलिजेंस होने की। इसलिए ही अक्सर क्या होता है, कोई भी छोटा सा नेगेटिव इवेंट हो गया, घर में लड़ाई हो गई, बॉस ने सुना दिया, सड़क पे चलते हुए किसी से लड़ाई हो गई, कोई छोटा सा हादसा हो गया, कोई भी चीज़ हो गई जो आपको बॉदर कर रही है, आप उससे बच नहीं पाते। जितना बचने की कोशिश करते हो उतना ही वो ख्याल आता रहता है। दोस्तों, इसका सिंपल सा हल है कि आपको उस ख्याल से भागना नहीं है, बचना नहीं है, फेस करो। कोई चीज़ हुई है ना, बॉस ने इंसल्ट किया ना, फेस करो। जब जीवन में एक छोटा सा हादसा हुआ है तो इसके इंपैक्ट को आपको भुगतना ही पड़ेगा। चोट लगी है, दर्द भुगतना पड़ेगा। दिमाग में ख्याल आ रहा है, आने दो, हाँ ठीक है, मेरे साथ हुआ है, हो गया ना, सह लिया ना, बस। जैसे ही ख्याल आया अपने आप को बोलो हो गया ना, ठीक है, कोई बात नहीं, हो जाता है। जितना सहोगे धीरे धीरे वो ख्याल अपने आप कमजोर पड़ते चले जाएगा। कुछ टाइम जरूर परेशान करेगा, उसके बाद वो खत्म हो जाएगा, लाइफ में और चीजें आ जाएंगी। दोस्तों, अगली चीज है अपने आप से बातें करनी पड़ती है। किसी ख्याल से आप बचने की जगह उस ख्याल को फेस करके अपने आप से बोलो कि तू इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये जो चीज़ मेरे साथ हुई है कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये होके ख़त्म हो चुकी है, अब मैं आगे बढ़ने वाला हूँ, ये मेरी लाइफ से बड़ी नहीं है। ऐसे हादसे, ऐसी चीज़ें होती रहती हैं। सड़क चलते किसी राहगीर ने आपको कुछ सुना दिया, किसी से गाड़ी टच हो गई, उसने कुछ उल्टी सीधी बात बोल दी, तो आप सोचो कि यार उस इंसान की अपब्रिंगिंग ऐसी है, उसकी तमीज़ ऐसी है, तो मैं क्या करूं? उसने कुछ बोला, मुझे लग थोड़ी गया, उसका मुंह खराब हुआ, उसके संस्कार नजर आए। ऐसे घटिया लोगों के लिए मैं क्यों अपने स्वभाव को बदलूं? या आपसे कोई गलती होगी, किसी ने कुछ सुना दिया, तो अपने आप को बोलो यार चल मेरे से गलती हुई है ना, मैंने गलती की है ना, परिणाम भुगत लिया, कोई बात नहीं, आगे से नहीं करूंगा, सीखूंगा। गलती की है तो परिणाम तो भुगतना ही था ना, कोई बात नहीं। एक्सेप्टेंस लेके आओ, खुद से बात करो और उस ख्याल को कमज़ोर करो। और दोस्तों, सबसे ज़रूरी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है खुद को बिजी कर लेना।
हर इंसान की लाइफ में इतने सारे इश्यूज, इतनी सारी चीज़ें होती हैं कि एक ख्याल को कमज़ोर करने के लिए दस ऑप्शंस पड़े हुए हैं। काम में लग जाओ, कोई और टेंशन है उसको आगे ले आओ। इस टेंशन को ख़त्म करने के लिए कोई कर्म ओरिएंटेड टेंशन जिसके लिए आप कुछ कर सकते हो उसको आगे लेके आओ और उसके लिए कर्म करो। परिवार में बिजी हो जाओ, बातें करो किसी से, एंगेज कर लो खुद को। जितना एंगेज करोगे उतना ये ख्याल कमज़ोर हो जाएंगे। बस ये तीन चीज़ें आपने कर लेनी है और वो ख्याल अपने आप दिमाग से निकल के बाहर हो जाएगा। Thank you दोस्तों।